नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो iPhone 12 Pro आ चुका है, तो आज इसका करेंगे डिटेल Review, डब्बा खोल और Unboxing करेंगे। और इस स्मार्टफोन को परचेज करने के लिए मैंने बहुत सारे अपने पुराने स्मार्टफोन को सेल कर दिया, जैसे मैंने ट्विटर में बताया था, तब ये जाकर मुझे मिला है। एक लाख बीस हज़ार रुपये इसकी प्राइस है और इसके हिसाब से अगर आप देखेंगे दो मोटरसाइकिल आ जाएंगे, या आपको मिल जाएगा एक सेकेंड हैंड कार भी मिल सकती है, या पूरे परिवार के लिए आपको Realme 7 Pro मिल जाएगा, यानी 6 Realme 7 Pro आपको मिल जाएंगे। तो एक लाख बीस हज़ार के फ़ोन में ऐसी क्या खास बात है, ये सब सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। इसके बारे में मैं आज सारा डिटेल बताऊंगा आपको। तो कितना कॉम्पैक्ट हो गया ये डब्बा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर में आपको एडेप्टर नहीं मिलता, ईयरफोन नहीं मिलता। तो इसके बारे में भी बताऊंगा कि एप्पल ने ऐसा क्यों किया है, क्या है उसको इससे फ़ायदा। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये है Realme 7i, तो इसका डब्बा आप देख सकते हैं कितना बड़ा और कितना हैवी है। तो आगे देखते हैं और इसके साथ में मैं आपको Water Test करके दिखाने वाला हूँ iPhone 12 Pro का, पूरे वाटर के अंदर में डाल के आपको दिखाऊंगा कि क्या ये वाकई में वाटर रेसिस्टेंस है पूरा। तो ये सारी चीज़ें चेक करेंगे। इसके साथ में बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजीज के अंदर में ऐड हुई है, लिडार टेक्नोलॉजी, इसके बारे में बताऊंगा कि कैसे ये सारी चीज़ों की मेजरमेंट कर लेता है, कैसे ये थ्री डी स्कैनिंग करता है। तो Lidar Scanner, इसके बारे में आपको सारा डिटेल बताऊंगा। तो चलते हैं, सबसे पहले करते हैं इसका डब्बा खोल। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पैकेजिंग बहुत ही छोटी हो चुकी है और बहुत ही पतली है, बिल्कुल स्लिम हो चुका है पहले से। और यहाँ पे देख सकते हैं आईफोन, और ये यहाँ पे आईफोन का यहाँ लोगो मिल जाता है। और इसके अंदर मैं एक सौ अट्ठाईस जी बी कर रहा हूँ मैं, और iPhone 12 Pro है ये, और पैसिफिक ब्लू कलर है। तो सबसे पहले करते हैं इसका डब्बा खोल, और इसका डब्बा खोल करने में बहुत ही आसानी होती है। उसके साथ में कोई भी चाकू, छुरी, नाइफ कुछ भी नहीं चाहिए, बस आपको ये इसको ऐसे खोलना है और ये निकल जाता है हमारा आईफोन। यार ये गजब का है, मतलब आप देख सकते हैं कि क्या इसके अंदर में क्या क्वालिटी है, मतलब देख के ही लगता है कि कुछ तो है इस आईफोन के अंदर में जो इतना महंगा और इतना ज़्यादा बिकता है पूरे दुनिया में। तो इसको मैं निकालता हूँ ये बाहर, और नो डाउट ये बहुत ही कमाल का लग रहा है दोस्तों, मतलब देख के ही लग रहा है यार पता नहीं क्या है। ग्लॉसी नहीं है, बिल्कुल मैट फिनिश है। और ये यहाँ पे एप्पल का लोगो दे रखा है जो बिल्कुल ग्लॉसी है, और साथ में यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप है, और इसके साथ में आपको ये जो मिल जाती है फ्लैश, और ये यहाँ पे आपको लिडार का मिल जाता है। इसके बारे में मैं सारा आपको डिटेल बताऊंगा। और राइट हैंड साइड में मिल जाता है आपको यहाँ पावर बटन, जैसा कि आप देख सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आपको म्यूट का बटन मिलता है और volume up and down button मिलता है। और ये यहाँ पे आपको मिल जाता है सिम कार्ड का स्लॉट। और मैं रैपर को निकालता हूँ यहाँ पे बाहर, और ये कमाल का है, ये गजब, मतलब आप देख सकते हैं बहुत ही, मतलब हाथों में लेने के बाद तो यार ये फ़ोन तो लग रहा है कि पता नहीं मैंने क्या फ़ोन ले लिया है।
और नीचे में आप देख सकते हैं कि नीचे में आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आपको स्पीकर और माइक्रोफोन मिल जाता है और लाइटनिंग कनेक्टर मिल जाता है। और ये यहाँ मैं कर लेता हूँ ऑन, और ऑन करके यहाँ से छोड़ देते हैं, तब तक मैं दिखाता हूँ कि और इसके साथ में क्या मिलता है। तो ये है आपका लाइटनिंग कनेक्टर और ये है टाइप सी, और इसके साथ में मिल जाता है सिम इंजेक्शन टूल, और ये एप्पल का लोगो का स्टिकर है जो बहुत फेमस है और बहुत दिनों से चला आ रहा है। और साथ में आईफोन का केयर के कुछ पेपर्स मिल जाते हैं, इसको संभाल कर रखिए, शायद काम आएंगे। और इसके अलावा आपको क्या मिलता है, कुछ भी नहीं। इसके अंदर में आपको अडेप्टर भी नहीं मिला और इसके साथ में आपको कोई भी ईयरफोन या कोई भी ईयरपॉड्स कुछ भी नहीं है, बिल्कुल खाली है। तो इसके बारे में सारा डिटेल बताऊंगा कि आखिर ऐसा क्यों किया एप्पल ने। दोस्तों हमने कर लिया इसका डब्बा खोल। तो सबसे पहले बात करेंगे डिज़ाइन और डिस्प्ले को लेके। तो डिज़ाइन के मामले में मैं कहूँगा कि इसका जो पुराना मॉडल होता था आईफोन 5s, उससे बिल्कुल मिलता जुलता है। सिर्फ कैमरे का जो सेटअप और फ्रंट में जो होम बटन का सेटअप है वो थोड़ा डिफरेंट है, बाकी इसमें बहुत सारी चीज़ें मैच करती हैं डिज़ाइन के मामले में। अदरवाइज़ वो थोड़ा छोटा फ़ोन होता था, ये थोड़ा बड़ा फ़ोन है। 6.1 इंच की स्क्रीन है। इसका व्यू एंगल बहुत बढ़िया, मतलब किसी भी एंगल से आप देखेंगे तो बहुत अच्छी पिक्चर क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी नहीं रहती है, बिल्कुल बेज़ललेस डिज़ाइन है। डिस्प्ले के मामले में मैं कहूँगा कि बहुत बढ़िया है। इसमें सुपर रेटिना XDR display मिल जाता है, ओलेड बहुत ही बढ़िया है। इसमें अंदर में 1200 नीट्स तक की आपको ब्राइटनेस मिल जाती है, जो सुपर है, कमाल है। मतलब सनलाइट में, फुल सनलाइट में भी आपको कहीं पे कोई भी स्क्रीन देखने में प्रॉब्लम नहीं होगी। रियर साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास मिल जाता है और फ्रंट साइड में सेरामिक शील्ड मिलता है। मतलब बहुत बढ़िया ये ग्लास की क्वालिटी मानी जा रही है एप्पल की तरफ से, बहुत बढ़िया है। और इसमें आपको जो इसकी थिकनेस है 7.4 mm थिकनेस है सिर्फ, और इसका वेट जो है 187 ग्राम। मतलब स्क्रीन साइज के हिसाब से थोड़ा सा भारी लग सकता है, लेकिन बिल्कुल वेल बिल्ड डिज़ाइन है। और जो रियर साइड में जो है बिल्कुल मैटी फिनिश है, और जो लोगो है, लोगो बहुत प्यारा लगता है। और जो फ्रंट में आपको पूरा ग्लास मिल जाता है। जो साइडों में ये जो पूरी स्ट्रिप बनी हुई, जो पूरा पैनल है, ये सर्जिकल स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। ये बिल्कुल बहुत ही हाई क्वालिटी का ये सारा मटेरियल इसमें यूज किया गया है। और जो इसकी पिक्सल पर इंच है वो है 460 PPI, बहुत ही बढ़िया माना जा सकता है PPI 460। और इसके साथ में आपको IP68 rating मिलती है, यानी डस्ट एंड वाटर रेसिस्टेंट है पूरी तरह। यानी अब पानी के अंदर में 6 मीटर तक आधे घंटे तक में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ये कंपनी का दावा है IP68 rating के हिसाब से। तो डिज़ाइन और डिस्प्ले के मामले में कहूँगा ये बहुत बढ़िया, मतलब डिज़ाइन तो थोड़ा सा पुराना लगता है लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी है। और जो टोटल बिल्ड है इसका मुझे बहुत बढ़िया लगा, बहुत सुपर कमाल का ये फ़ोन लगता है। तो अब बात करते हैं परफॉर्मेंस के लेके। इसके अंदर में दुनिया का सबसे फास्ट प्रोसेसर लगा है A14 बायोनिक चिप, जिसके बारे में कहा जाता है कि इस दुनिया का अब तक का सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर है। और ये जो प्रोसेसर है थ्री गीगाहर्ट्ज़ इसकी क्लॉक स्पीड है, और जो रैम मिलता है छः जी बी का रैम मिल जाता है। और जो पर्टिकुलर मॉडल है ये है एक सौ अट्ठाईस जी बी।
रोम के साथ। और इसके अंदर में जो प्रोसेसर लगा है, दुनिया का सबसे छोटा प्रोसेसर है, फाइव एन एम यानी फाइव नैनोमीटर का जो प्रोसेसर है उसमें ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। और जो टोटल ट्रांजिस्टर इसकी जो क्वांटिटी है 11.8 बिलियन, टोटल 11.8 बिलियन ट्रांजिस्टर यूज़ किया गया है। मतलब कमाल की टेक्नोलॉजी है, दुनिया का सबसे छोटा फाइव नैनोमीटर का प्रोसेसर यूज़ किया गया अब तक का मोबाइल प्लेटफॉर्म के अंदर में। इसके अंदर में डॉल्बी साउंड क्वालिटी मिलती है, मतलब बहुत ही क्रिस्पी साउंड है और बहुत ही लाउड है। मतलब आप स्पीकर पे या अगर आप ईयरफोन पे भी सुनते हैं तो बहुत मज़ा आने वाला है। मतलब लगेगा कि आपके left to right, right to left बहुत अच्छी मतलब म्यूज़िक की प्लेबैक होती है। बहुत मज़ा आता है जब आप ब्लूटूथ में आप सारा म्यूज़िक सुनते हैं तो बहुत बढ़िया आपको फीलिंग आएगी। तो अब बात करते हैं कैमरा को लेके, तो Triple Rear Camera सेटअप है और तीनों कैमरे जो हैं वाइड, अल्ट्रा वाइड और टेलीफोटो, तीनों की मेगापिक्सल बिल्कुल सेम है, 12 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल। और फ्रंट में भी जो लेंस है वो भी है 12 मेगापिक्सल का, यानी iPhone 12 pro, iPhone 12 pro उसके अंदर में जितने भी लेंस है चारों के चारों लेंस 12 मेगापिक्सल के यहाँ कैमरे यूज़ किए गए हैं एप्पल की तरफ से। तो पहली बार किसी फ़ोन के अंदर में मैंने लेंस देखा है जो नाइट मोड में क्या पिक्चर निकालता है, मतलब आपकी आंखें बिल्कुल फटी की फटी रह जाएंगी। आपको दिखाता हूँ मैं सारे सैंपल, आप देखिए। ये मैं सारे वीडियो और फोटो जितने भी मैंने लिए हैं सारे नाइट में लिए हैं, क्योंकि ये फ़ोन मेरे पास शाम में आया था, तो रात में अभी मैं थोड़ी देर पहले ही सारी रिकॉर्डिंग अभी कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि नाइट मोड में लिया गया पिक्चर क्वालिटी क्या कमाल की आती है, मतलब मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हुआ। और इसके अंदर में जो अल्ट्रा वाइड है या वाइड लेंस है बहुत ही बढ़िया, टेलीफोटो लेंस भी मुझे बहुत बढ़िया लगा। मतलब एप्पल ने बहुत ही अच्छा जंप मारा है, मैं तो ये कहूँगा कि बहुत अच्छा यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी देखने को मिलती है। और अब बात करते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है iPhone 12 Pro का, और वो है Lidar Scanner यानी लिडार टेक्नोलॉजी। और ये जो लिडार टेक्नोलॉजी है नासा भी यूज़ कर रहा है अपने मार्स मिशन में। तो लिडार का मतलब होता है लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। और ऐसा कि आप देख सकते हैं कि कैमरे के पीछे में एक ब्लैक कलर का छोटा सा राउंड बना हुआ है और ये बेसिकली Lidar Sensor है। और Lidar Sensor से क्या होता है कि छोटे-छोटे बहुत सारे लाइट्स निकलते हैं जो पूरे के पूरे फोटोग्राफ को लेते हैं, पूरे के पूरे मैपिंग करते हैं। और ये जो पूरी लाइट निकलती है बिल्कुल ह्यूमन आई से नज़र नहीं आएगी, इसके लिए आपको नाइट विजन कैमरा इस्तेमाल करना पड़ेगा या ऐप इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। छोटे-छोटे लाइट्स निकलते हैं और सारे एरियाज़ की मैपिंग करते हैं और सारी चीज़ों को सेंस करते हैं। सेंस करने के बाद एक थ्री डी एक फिगर बनाते हैं अपने सेंसर में। आप पूरे घर की मैपिंग, पूरे एरिया की मैपिंग कर सकते हैं थ्री डी में। और एक छोटे से छोटे और बड़े से बड़े आप कोई भी सामान ले लीजिए, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ सारे सैंपल में। मतलब कमाल का टेक्नोलॉजी है, मतलब पूरी पूरी चीज़ आपके टेबल पे आके रख दी जाएगी, लगेगा यार पता नहीं क्या है, मतलब पूरा पूरा रोबोट आ जाएगा, कोई भी इक्विपमेंट आ जाएगा।
जो भी चीज़ बनाना हो इसके लिए बहुत सारे ऐप आने लगे हैं और मुझे लगता है आने वाले समय में बहुत सारे ऐप आएंगे जो ये लिडार टेक्नोलॉजी, थ्री डी टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करेंगे। थ्री डी मैपिंग और सेंसिंग को और स्कैनिंग को ये पूरे दुनिया में ये चेंज करने वाला है, मैं बिल्कुल गारंटी के साथ आपको कह सकता हूँ। और इसमें तो आपको एच डी आर मिलता है, फोर के की रिकॉर्डिंग मिलती है और सबसे खास बात है कि डॉल्बी विजन भी आप रिकॉर्ड कर सकते हैं इस फ़ोन से, मतलब बहुत बढ़िया क्वालिटी आएगी वीडियो की। अब आप बात करते हैं बैटरी को लेके, तो इसके अंदर में three thousand six hundred eighty seven M H की बैटरी है और बहुत बढ़िया, मतलब डेढ़ से दो दिन तो बिल्कुल आराम से निकल जाएगा। और इसके साथ में वायरलेस चार्जर भी मिल जाता है, बीस वाट या उससे ऊपर की अगर एडेप्टर आप यूज़ करते हैं तो पचास परसेंट तक ये फ़ोन चार्ज हो जाएगा सिर्फ तीस मिनट के अंदर में, जो मुझे लगता है कि अच्छा परफॉर्मेंस माना जा सकता है। तो एप्पल ने अपने बॉक्स से एडेप्टर और ईयरफोन इसलिए हटाया था कि उसकी जो एसेसरीज है वायरलेस चार्जिंग और उसके जो एयरपोर्ट्स हैं उसकी सेल बिल्कुल डबल हो गई है। इससे एप्पल को बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ है। तो अब बात करते हैं वैल्यू फॉर मनी को लेके, तो वैल्यू फॉर मनी एप्पल का फ़ोन नो कमेंट्स। तो अब बात करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव को लेकर। सबसे पहले मैं बताऊंगा नेगेटिव पॉइंट। इसमें जो सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट है इसका डिज़ाइन। ये पुराने फ़ोन आईफोन फाइव ए से मिलता जुलता है, थोड़ा सा इसमें थोड़ा डिफरेंट करना चाहिए था एप्पल को। ये मेरी अपनी पर्सनल फीलिंग है, हो सकता है पर्सन टू पर्सन चेंज कर जाता है, हो सकता है बहुत सारे लोगों को पसंद भी आएगा। जो दूसरा जो नेगेटिव पॉइंट है इसके अंदर में कि चार्जिंग के समय जब आप चार्ज कर रहे होंगे, जैसे ही फुल चार्ज होने वाला होगा तो ये फ़ोन बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है। हो सकता है सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और जो तीसरा नेगेटिव पॉइंट जो मुझे लगता है वो है प्राइस। और पॉजिटिव पॉइंट बताता हूँ। सबसे पहला जो पॉजिटिव पॉइंट है वो है कैमरा। बहुत ही कमाल का कैमरा है, मतलब बहुत ही मज़ा आने वाला है। वो कैमरे की क्वालिटी बहुत अच्छी है, नाइट विजन खास करके ये मुझे बहुत अच्छा लगा। जो दूसरा पॉजिटिव पॉइंट है वो है इसका Lidar Scanner. क्या कमाल का टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल एक नया ट्रेंड आ गया है मार्केट में। आप, आप देखिएगा आने वाले समय में ये थ्री डी मैपिंग और स्कैनिंग होने वाली है ज़बरदस्त मार्केट में। और जो तीसरा सबसे पॉजिटिव पॉइंट है वो है इसका स्पीड यानी परफॉर्मेंस जो है इसके प्रोसेसर का, यानी ओवरऑल बहुत बढ़िया सुपर फास्ट स्पीड मिलती है। मतलब कोई भी ऐप कोई भी डाउनलोड करते हैं, हेवी से हेवी गेम आप खेलते हैं, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो दोस्तों जल्दी से करते हैं इसका Water Test और देखते हैं कि क्या Water Test में सक्सेस हो पाता है ये फ़ोन।
तो दोस्तों Water Test में बिल्कुल सफल हो गया। I P sixty eight rating के साथ में ये फ़ोन बहुत अच्छा है। पानी में गिर जाए, भीग जाए, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। मुझे तो डर लग रहा था कहीं पता नहीं फ़ोन ख़राब ना हो जाए। एनीवे दोस्तों ये iPhone 12 Pro हमारे Water Test में बिल्कुल पास हो गया। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं लेता हूँ विदा। आप अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ स्टे हैप्पी। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।